सो स्वागतम guys, welcome back to the channel. तो आज मैं आपके लिए Against The Sky supreme के नोवेल वीडियो को लेकर आ गया हूँ। गाइस आपको आने वाले एपिसोड में क्या क्या देखने को मिलेगा इस नोवेल को वीडियो को अच्छी तरीके से पूरा देख लेना। और मैं यहाँ पे बता दूं पहले ही आपको, नोवेल की वीडियो पूरी तरीके से अपकमिंग एपिसोड के साथ में डिटू मिलेगा ये मैं नहीं बोल सकता, क्योंकि यहाँ पे क्रिएटिव टीम थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हैं। तो गाइस देखेंगे आज नोवेल की वीडियो में क्या होगा, तो चलते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं जहाँ पे सब लोग फोर्थ एल्डर लुओली के पिल को देख के शॉक हो गए थे, क्योंकि उसके पिल यहाँ पे के अंदर साइनी बेबी एलेक्जर्स होते हैं, जो कि एक high grade and top grade का पिल होता है। तो देख के वहाँ पे सब लोग शॉक हो गए थे। दूसरी तरफ हम देखते हैं यहाँ पे फोर्थ एल्डर लुओली के मास्टर ऊपर से उसे देख रहे थे, सोचने लगता है इस टैन्यू के बच्चे की इतनी हिम्मत, उसने यहाँ पे मेरे डिसाइपल को चैलेंज किया, उसकी डिसरेस्पेक्ट किया। यहाँ पे अगर वो हार भी गया तो भी इसे तो यहाँ पे मरना ही होगा, पर उसे पता नहीं था। पर मास्टर तेंताई भी होते हैं जहाँ पे वो उसे देख रहे थे और वो कहने लगते हैं तुम यहाँ पे कोई स्पाई निकले, मुझे पता चल गया, तो उसी वक्त मैं तुम्हारे पूरे खानदान को खत्म कर दूंगा। ये सब कुछ सोचते हुए वहाँ पर मास्टर तेंताई कहने लगते हैं फर्क नहीं पड़ता अगर यहाँ पे टैन्यू फोर्थ एल्डर रोल के साथ में हार भी गया, यहाँ पे किसकी हिम्मत है उसे टच करने की, मैं भी तो देखूं उनके हाथ पैर तोड़ के यहीं पे फेंक दूंगा। दूसरी तरफ हम लोली को देखते हैं जो बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा था और वो सोचने लगता है यहाँ पे टैन्यू जरूर हारेगा, इसे इतनी बुरी तरीके से मारूंगा, पूरे बदला ले लूंगा। तभी हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है तुम्हें क्या लगता है तुम इतने आसानी से मुझे यहाँ पे हरा सकते हो। दूसरी तरफ मिस बिंग को टैन्यू के लिए बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था और वो बहुत ज्यादा घबरा गई थी। हमें पता है यहाँ पे मिस बिंग टैन्यू को पसंद करने लगते हैं। यहाँ पे नोवेल की वीडियो में हमें बताया जाता है मिस बिंग बहुत ज्यादा सैड हो गई, इतना नहीं वहाँ पे मिस बिंग तो रोने भी लगती है टैन्यू के लिए, सबके आगे दिखा नहीं रही थी, पर वो बहुत ज्यादा लाल हो गई थी क्योंकि उसको यहाँ पे टैन्यू को किसी भी हालत में खोना नहीं था, क्योंकि हमें पता है यहाँ पे मिस बिंग को पता चल गया था उसका मास्टर यहाँ पे टैन्यू है। फिर हम देखते हैं टैन्यू के सारे दोस्त बहुत ज्यादा घबरा गए थे और वो सोचने लगते कहीं यहाँ पे टैन्यू हार ना जाए। इसी तरफ फोल्ड एल्डर लोली के डिसाइपल तो वहाँ पे बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे और वो कहने लगते टैन्यू यहाँ पे तू तो बचेगा नहीं, तो यहाँ पे टैन्यू बहुत ही आसानी से हमारे लीडर के हाथों मारा जाएगा, यहाँ पे हमारे मास्टर यहाँ पे होली रैंक के अल्केमिस्ट है की वजह से हम देखते हैं वहाँ पे वो लोग बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे। दूसरी तरफ हम देखते हैं मेंगाई जियान और उसके दोस्तों को पूरी तरीके से टैन्यू के ऊपर भरोसा था। वक्त हम देखते हैं वहाँ पे फोल्ड एल्डर लोली सोचने लगता है टैन्यू यहाँ पे मैं तुम्हें इतनी बुरी तरीके से आज मारने वाला हूँ। देखते हैं वहाँ पे चीफ टैंग टैन्यू को अपने पिल को बाहर निकालने के लिए बोलती है। अब हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू भी अपने रिफाइन किए हुए सारे पिल को बाहर निकाल लेता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू के रिफाइन किए हुए पिल को देख के सबके तोते उड़ गए थे, वो लोग बहुत ज्यादा शॉक हो गए थे। यहाँ पे फोल्ड एल्डर की तो पैर ही खिसक गया था कि यहाँ पे टैन्यू ने जिस पिल को रिफाइन किया तो वो बहुत ज्यादा रेयर एक सुपर हाई ग्रेड का पिल होता है। के अंदर व्हाइट एंड ब्लैक कलर के बेबी एलेक्जर्स होते हैं जो कि एक टॉप ग्रेड का पिल होता है, सुपर टॉप ग्रेड का।
देखते हैं ये सब कुछ देख के फोल्ट एल्डर के वहाँ पे डिसाइपल भी बातें करने लगते हैं, टैन्यू इतना अच्छा कैसे हो सकता है, यहाँ पे होली एल्केमिस्ट कैसे हो सकता है, वो यहाँ पे हमारे एल्डर को कर कैसे दे रहा है। ये सब की वजह से हम देखते हैं वहाँ पे वो सब लोग शॉक हो गए थे। दूसरी तरफ दूसरे एल्डर्स को देखते हैं जिनको अपने आंखों में विश्वास नहीं हो रहा था और वो कहने लगता है ये बच्चा इतने छोटे एज में होली एल्केमिस्ट कैसे हो सकता है, यहाँ पे इसने इतने यंग एज में सब कुछ कैसे अचीव कर लिया है, जिसकी वजह से हम देखते हैं वो लोग बहुत ज्यादा शॉक हो गए थे। वहाँ पे फोल्ट एल्डर और सारे लोग टैन्यू के ऊपर आरोप लगाने लगते हैं कि उसने यहाँ पे चीटिंग की है। वहीं पे हम दूसरी तरफ मास्टर तेंता और गोनसोंग योचैन को देखते हैं जो कि स्काई में होते हैं। उन लोगों को पता होता है कि यहाँ पे टैन्यू ने कोई भी चीटिंग नहीं की क्योंकि उन लोगों ने ऑल प्रोसेस अपने आंखों से देखा है और कैसे यहाँ पे टैंग्यू ने अपने होंगविंग फायर का यूज करते हुए पिल को रिफाइन किया था। वैसे भी वो लोग सोचने लगते हैं उनके आगे यहाँ पे टैन्यू ऐसे चीटिंग नहीं कर सकता, इसने यहाँ पे खुद किया है। इसी तरफ हम गुंगसुंग यो चैन को देखते हैं जो यहाँ पे टैन्यू को मारने के लिए आया था, बट इतने टैलेंटेड पर्सन को देख के वहाँ पे टैन्यू को वो अपना डिसाइपल बनाने की सोचता है और वो कहने लगता है मैंने सोचा नहीं था इतना मोस्टर टाइप का डिसाइपल कोई भी यहाँ पे होगा। दूसरी तरफ फोल्ट एल्डर लोली अभी भी इन बातों पे यकीन नहीं कर रहा होता और वहाँ पे टैन्यू के ऊपर चीटिंग करने का आरोप लगा रहा होता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे मिस बिंग कहने लगती है ओल्ड एल्डर अगर आप यहाँ पे बना नहीं सकते इतने हाई ग्रेड कोई पिल तो इसका मतलब ये नहीं कि इस दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता। मिस बिंग की बातें सुन के वहाँ पे फोल्ट एल्डर हंसते हुए कहने लगता है यहाँ पे ज्यादा मत बोलो तो अच्छा होगा। तभी हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है बुड्ढे अगर तू नहीं कर पाता तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं नहीं कर सकता, ये सब कुछ मैंने खुद किया है। चलो चलो ठीक है, अगर तुम्हें यहाँ पे यकीन नहीं होता तो हम दोनों क्यों ना यहाँ पे बेट लगा ले, अगर इस पिल को मैंने खुद रिफाइन किया होगा तो तुम्हें सबके आगे मेरे आगे घुटनों में बैठना होगा और यहाँ पे मैं तुम्हें तीन थप्पड़ बजा के मारूंगा। उसके बाद में तुम्हें यहाँ पे मेरे ब्रदर सॉन्ग के ग्रेव में जाके तीन दिनों तक अपने घुटनों में बैठना होगा। तो ये सब कुछ सुन के वहाँ पे उस एल्डर को बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया था और वो वहाँ पे टैन्यू के ऊपर भड़कने लगता है। तभी हम देखते हैं वो रेडी हो जाता है। तो हम देखते हैं वहाँ पे एक ओल्ड मास्टर अपीयर होता है जिसको वहाँ पे सब कुछ की नॉलेज होती है। अब हम देखते हैं वहाँ पे वो कहने लगता है टैन्यू ने जिस पिल को रिफाइन किया, जिस टेक्निक का यूज किया है, ये एंशिएंट है, ये अभी का नहीं बहुत ही पहले के एरा का है। मुझे नहीं लगता ये टेक्निक अभी भी इस दुनिया में एग्जिस्ट करती होगी। टेक्निक बहुत टाइम पहले ही विलुप्त हो चुका था। देखते हैं उसकी बातें सुन के सब लोग वहाँ पे शॉक हो गए थे और उनको पता नहीं था वो ओल्ड मैन कौन है। देखते वहां से वो ओल्ड मैन अचानक चले जाते हैं और वहाँ पे उन सबको पता चल जाता है ओल्ड मैन और कोई नहीं हुआम्पू सेट के एक एंसेस्टर है। हम देखते हैं सब लोग वहाँ पे शॉक हो गए थे और वहाँ पे सब टैन्यू की तरफ देखने लगते हैं और वो सोचने लगते हैं आखिरकार ये टैन्यू है कौन, का बैकग्राउंड है क्या, इसको ये टेक्निक कहाँ से मिले। यंग एज में ये एक होली एल्केमिस्ट है जिसकी वजह से हम देखते हैं उन सबके वहाँ पे तुत्ते उड़ गए थे। अब हम देखते हैं यहाँ पे चीफ टैंग अनाउंस करते हैं कि यहाँ पे टैन्यू फर्स्ट प्लेस में हो चुका है, की वजह से यहाँ पे टैन्यू फर्स्ट प्लेस को जीत लिया और यहाँ पे उसने बेट भी जीत लिया है। की वजह से अब यहाँ पे फोर्थ एल्डर को टैन्यू के आगे नी डाउन होना होगा और यहाँ पे टैन्यू उसे तीन स्लैप मारेगा। के बाद में सॉन्ग के ग्रेव में जाके उसे तीन दिन तक नी डाउन करके वहाँ पे बैठना होगा। कुछ सुन के वहाँ पे टैन्यू के दोस्त तो बहुत।
बहुत ज्यादा खुश हो गए थे। दूसरी तरफ फोर्थ एल्डर भी नहीं कर पाता और हम देखते हैं वहाँ पे उसके डिसाइपल भी बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए थे। गाइस ये नोवेल यहीं पे समाप्त होता है। अगर आपको नेक्स्ट एपिसोड चाहिए तो नीचे comment कर देना। और गाइस मैं आपको बता दूं नोवेल के वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, अगर आपको देखना है तो थोड़ा सा प्यार देके जाना, सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you watching, take care, bye bye, see you again in the next video.